हेलो दोस्तों, how are you, कैसे हो आप सब। आज हम एक टॉपिक पढ़ेंगे, डिटेल से पढ़ेंगे। टॉपिक का नाम है क्वांटम संख्या। क्वांटम संख्या के अंदर भी टॉपिक है कौन सा, diganshi क्वांटम संख्या। कौन सा टॉपिक है? diganshi क्वांटम संख्या, ठीक है ना। diganshi क्वांटम संख्या क्या होती है, है ना, इसका मान बढ़ने या घटने पर क्या इफेक्ट पड़ता है ये देखेंगे। इससे पहले हमने क्या टॉपिक पढ़ा था, मुख्य क्वांटम संख्या क्या होती है, है ना, उसका मान बढ़ना या घटने पर क्या इफेक्ट पड़ा था, और diganshi क्वांटम संख्या पर मुख्य क्वांटम संख्या का संख्या का क्या इफेक्ट पड़ता है, ये आज हम इस वीडियो में डिटेल से देखेंगे। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। तो diganshi क्वांटम संख्या है, इसको पढ़ने से पहले हमें मुख्य क्वांटम संख्या आनी चाहिए, तो उसका वीडियो ज़रूर देख लेना मेरे यूट्यूब चैनल पे, ठीक है ना, जाके वीडियो के अंदर। तो अब मैं थोड़ा सा डिटेल से समझाऊंगा मुख्य क्वांटम संख्या क्या होती है, उसके बाद मैं diganshi क्वांटम संख्या को समझाऊंगा, ठीक है। तो याद रखना कि मुख्य क्वांटम संख्या है उसको इंग्लिश में बोलते हैं प्रिंसिपल क्वांटम संख्या। उसको small L sorry small N के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। किसको? मुख्य क्वांटम संख्या को। पहले थोड़ा सा मुख्य क्वांटम पढ़ेंगे फिर diganshi पढ़ेंगे, ठीक है। तो मुख्य क्वांटम संख्या को स्मॉल एन के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। स्मॉल जो मुख्य क्वांटम संख्या है इसका मान एक से स्टार्ट होता है, ए वन टू थ्री फोर, ठीक है ना। ये कहाँ से स्टार्ट होता है? वन से स्टार्ट होता है। जो मुख्य क्वांटम संख्या है वो किसको रिप्रेजेंटेड करती है? वो करती है कोष को। किसको रिप्रेजेंटेड करती है? कोष। कोष क्या होते हैं? मतलब कोष हम वन टू थ्री फोर से रिप्रेजेंटेड करते हैं, फाइव सिक्स सेवन, अभी तक सेवन कोष ही प्रेजेंट है हमारे पास, ठीक है। अब आगे देखो, यदि मुख्य क्वांटम संख्या का मान क्या हो, बढ़ता है या घटता है तो उसका क्या इफेक्ट पड़ता है। यदि n का मान, मुख्य क्वांटम संख्या का मान बढ़ा तो उससे कोषों की संख्या, किसकी संख्या? कोषों की संख्या, मतलब इसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में, सेल की संख्या बढ़ जाएगी। क्या हो जाएगी? सेलों की संख्या बढ़ जाएगी। जैसे एन का मान वन हुआ या टू हुआ या थ्री हुआ या फोर हुआ, तो यहाँ पे एन का मान वन होगा तो कोष कौन सा होगा, पहला होगा। यदि एन का मान टू होगा तो कोष कौन सा होगा, दूसरा होगा। यदि एन का मान थ्री होगा तो कोष कौन सा होगा, थ्री होगा। तो एन का मान कोष चार होगा तो कोष कौन सा होगा, चार होगा। इतनी बात समझ में आ गई। तो यहाँ पे एन का मान बढ़ रहा है तो कोषों का मान भी बढ़ेगा, कोषों की संख्या भी बढ़ती है। इतनी बात समझ में आ गई, क्लियर है यहाँ तक। अब हम आगे पढ़ेंगे diganshi क्वांटम संख्या। इतना जो मैंने समझा है मुख्य क्वांटम संख्या के मैटर में, ये अब diganshi क्वांटम में अप्लाई भी करेंगे, ठीक है। याद रखना diganshi जो क्वांटम संख्या है इसको हम स्मॉल एल के द्वारा रिप्रेजेंटेड करते हैं, मतलब स्मॉल एल के द्वारा हम इसको प्रदर्शित करते हैं। यदि जो diganshi क्वांटम संख्या है उसका मान कहाँ से स्टार्ट होता है, जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो वन टू थ्री फोर, ठीक है ना। मतलब एल का मान है वो जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो वन टू थ्री फोर तक होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे दूसरा एक फॉर्मूला है, या फिर हम एल का मान कैसे निकाल सकते हैं। एल का मान हमेशा एन के द्वारा ही निकलता है। एन मैंने क्या बताया था, मुख्य क्वांटम संख्या, तो एन के द्वारा ही हम एल का मान ज्ञात कर सकते हैं। तो एल का मान ज्ञात करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला है एल बराबर एन माइनस वन होता है, ठीक है ना। तो एल बराबर एन माइनस वन, तो मीन्स क्या हुआ, यहाँ पे जो एन है वो किसको शो करता है, मुख्य क्वांटम, मुख्य क्वांटम संख्या को। किसको रिप्रेजेंटेड करता है, मुख्य क्वांटम संख्या को। अब यहाँ पे एन का मान, यहाँ पे एन का मान बढ़ा बढ़ेगा तो एल का मान क्या होगा, उसके अकॉर्डिंग डिपेंड करेगा। मान लो यहाँ पे मैंने एन का मान वन रख दूँ, कितना रख दूँ, एन बराबर वन रखूँ तो फॉर्मूला क्या बनेगा, एन की जगह वन रखा तो हमारे पास माइनस वन, तो क्या आएगा, जीरो आया। क्या आया, जीरो आया। तो मैंने अभी क्या बताया था कि एल का मान जीरो से स्टार्ट होता है, तो यहाँ पे क्या आ गया, ये जीरो आ गया, ठीक है। इतनी बात क्लियर है यहाँ तक। आगे देखो, फॉर्मूला हमारे पास था एल बराबर एन माइनस वन। एक इस फॉर्मूले से हमें एक डेफिनेशन भी निकलती है, एल का मान हमेशा मुख्य क्वांटम संख्या मीन्स एन से एक कम पाया जाता है, तभी तो वन माइनस एन लिखा है हमने, ठीक है। अब यदि एल बराबर हम यहाँ पे एन बराबर टू रखें, क्या रखें, टू रखें, तो एन बराबर मैंने टू रखा माइनस वन, क्या आया, एल का मान वन आया, ठीक है। यदि एल का मान, एन का मान सॉरी तीन रखूँ, वहाँ पे वन माइनस कितना आएगा, यहाँ पे टू आया, ठीक है ना। यदि एन का मान फोर रखूँ वन माइनस तो कितना आएगा, थ्री आएगा। इतनी बात समझ में आ गई, ये समझ में आ गई तो मैं आगे समझा रहा हूँ। एक बात याद रखना कि हम जब एल का मान ज्ञात हो जाता है तो उसके द्वारा हम किसका मान ज्ञात कर सकते हैं, उपकोष का मान ज्ञात कर सकते हैं। किसका मान ज्ञात कर सकते हैं, उपकोष का मान ज्ञात कर सकते हैं। पहले थोड़ा सा और डिटेल से पढ़ो इसको। उपकोष क्या होते हैं, उपकोष क्या होते हैं, उपकोष, ठीक है, उपकोष जिसे इंग्लिश में बोलते हैं सबसेल। उपकोष का मान ज्ञात हो जाता है किसके द्वारा हो जाता है, diganshi क्वांटम संख्या स्मॉल एल के द्वारा। उपकोष कौन कौन से होते हैं, एस होता है, पी होता है, डी होता है और एफ होता है। कौन कौन से उपकोष होते हैं, एस होता है, पी होता है, डी होता है और एफ होता है। हम इस एल के द्वारा हम उपकोष का मान ज्ञात कर सकते हैं और एक इसके द्वारा कोणीय संवेग का मान भी ज्ञात कर सकते हैं। किसके द्वारा, diganshi क्वांटम संख्या के द्वारा। तो यहाँ पे एल, एल के द्वारा एल को हम diganshi क्वांटम संख्या को का दूसरा नाम कोणीय diganshi कोणीय क्वांटम संख्या भी कहते हैं। क्या बोलते हैं, कोणीय क्वांटम संख्या भी कहा जाता है। अभी मैंने थोड़ी देर पहले समझाया था कि यहाँ पे सूत्र लिखा था मैंने एल बराबर एन माइनस वन और यहाँ पे एल बराबर एन का मान मैंने कितना रख दूँ, वन रखा, यहाँ पे वन, तो यहाँ पे क्या आएगा, जीरो आएगा। यदि एल बराबर मैंने एन का मान क्या रखा, टू रखा, यहाँ पे वन, तो क्या आएगा, वन आया। यदि एल का मान थ्री रखूँ, कितना रखूँ, थ्री माइनस वन बराबर टू, और यदि एल का मान मैं फोर रखूँ माइनस वन बराबर क्या आ जाएगा, थ्री। आगे इतना मान <clears throat> मैंने बताया था पहले कि एल का मान zero one two three four five तक होता है <clears throat> और एल का मान हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है। जब एल का मान जीरो हो, क्या हो, एल का मान जीरो हो तो उपकोष कौन सा होगा? एस होगा। कौन सा होगा? एस उपकोष होगा। यदि एल का मान कितना निकला है? वन निकला है, तो उपकोष कौन सा होगा? पी होगा। ठीक है, यदि एल का मान टू आया है हमारे पास तो उपकोष कौन सा होगा? डी होगा। यदि एल का मान हमारे पास तीन आया है तो उपकोष कौन सा होगा? एफ होगा। आ गया समझ में यहाँ तक डिटेल से। तो ये मुख्य दिगंशी क्वांटम संख्या थी। तो एल का मान जीरो है तो एस, एल का मान वन है तो पी, एल का मान दो है तो डी और एल का मान तीन है तो एफ आएगा। आगे समझ में कौन सा आएगा? एफ उपकोष आएगा। अब देखो आगे थोड़ा सा, यहाँ पे देखो मैंने क्या लिखा है, इस क्वांटम संख्या को कोणीय संवेग क्वांटम संख्या या कोणीय क्वांटम संख्या भी बोल सकते हैं, कहते हैं। इस क्वांटम संख्या को स्मॉल एल के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। यह क्वांटम संख्या परमाणु के इलेक्ट्रॉन अभ्र व उपकोष की आकृति के बारे में भी बताती है। यह क्वांटम संख्या इलेक्ट्रॉनों के कोणीय संवेग को ज्ञात करने में मदद करती है। यदि एल का मान जीरो मान जीरो से प्रारंभ होकर एन माइनस वन तक चलता है, एल का मान का अंतिम मान हमेशा एन से एक कम होता है। तो एल बराबर zero one two three four N minus one. अब मैंने यह लिखा है एल बराबर क्या हो, जीरो हो, वन हो, टू हो, थ्री हो, फोर हो, एन माइनस वन। तो कौन कौन सा आ जाएगा? एस, पी, डी और एफ उपकोष आता है। इतनी बात समझ आ गई। अब आपके में क्वेश्चन होगा कि इलेक्ट्रॉन अभ्र किसे कहते हैं। क्या होगा क्वेश्चन आपके पास? इलेक्ट्रॉन अभ्र। एक बात याद रखना, आपको यदि कोई क्वेश्चन आ, नहीं समझ में आ रहा है या कोई टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है तो मुझे कमेंट कर दें, मैं उसका वीडियो बनाकर आप तक पहुंचा दूंगा। तो इसलिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, यदि कोई भी वीडियो डालता हूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। ठीक है, तो अब देखो इलेक्ट्रॉन अभ्र क्या होता है, मैं थोड़ा डिटेल से बता रहा हूँ या फिर दूसरा वीडियो बना दूंगा, थोड़ा सा यहाँ समझ लो, वीडियो ज़्यादा बड़ा बन जाएगा इसलिए थोड़ा छोटा ही करूँगा। तो इलेक्ट्रॉन अभ्र क्या है, कोई भी, जैसे कि ये एटम है, क्या है ये, कोई भी एटम है, इस एटम के अंदर जहाँ पर इलेक्ट्रॉन, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे इलेक्ट्रॉन क्या पाए जा रहे हैं, बहुत अधिक पाए जा रहे हैं। क्या पाए जा रहे हैं, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन बहुत अधिक पाए जा रहे हैं, तो इस स्थान को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन अभ्र कहते हैं, है ना, इलेक्ट्रॉन अभ्र कहते हैं। एक टॉपिक और आता है इलेक्ट्रॉन नोड, क्या आता है, सॉरी नोड आता है। क्या होता है टॉपिक, नोड आता है ना। वो मैं आगे डिटेल से बताऊंगा, तो दूसरा वीडियो बनाऊंगा इलेक्ट्रॉन अभ्र और ये नोड क्या होते हैं ना। तो आज के लिए इतना ही। आप मेरे चैनल पर नए हो तो बोल रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। सो थैंक्स, जय हिंद, वंदे मातरम।